इस कार्यक्रम को, जो Zee Punjab Haryana Himachal का हेल्थ conclave है, इसे सफल बनाने के पीछे कई लोगों का हाथ है और ऐसे ही लोगों को हम मोमेंटोज देकर एक छोटा सा ग्रैटिट्यूड उनकी तरफ पेश करना चाहते हैं कि उन्होंने अपना जो कीमती समय था, अपनी जो एनर्जीज थी, इस conclave को सफल करने में लगाई। Metro Hospital से vice president Metro Group Dr.Pankaj Chhabra and Mr. Surender Chaudhary हमारे साथ मौजूद हैं। तो सभी ऐसे लोग जिन्होंने इस कोविड टाइम में मेडिकल सुविधाओं को मजबूत बनाने का काम किया और तमाम चैलेंजेस के बाद भी ये तमाम वो कोविड वॉरियर्स रहे जिन्होंने फ्रंट लाइन में रहकर अहम भूमिका निभाई है। हमारे साथ Metro Hospital से Dr.Pankaj Chhabra जी हैं। कोविड टाइम में डॉक्टर्स ने कई सारे रूप लिए, डॉक्टर्स जीवन बचाने की भूमिका में तो रही, लेकिन इसके साथ हमने देखा कई वीडियोस ऐसे वायरल हुए जिसमें डॉक्टर सिंगर्स भी बन गए, डॉक्टर्स ने डांस कर कर भी जो कोविड पेशेंट्स थे उनमें एनर्जी भरी, उनका थोड़ा एक एंटरटेनमेंट करने का कोशिश किया ताकि उनमें एक ऊर्जा भरी रहे, डिप्रेशन में ना चले जाएं। तो इस तरह की चीजें भी हमारे सामने आई।
नमस्कार जी, मैं Dr.Pankaj Chhabra. अ, वैसे मैं बाय प्रोफेशन रेस्पिरेटरी डिपार्टमेंट से बिलोंग करता हूँ, मैं चेस्ट फिजिशियन हूँ Metro Hospital में। और हम बहुत लकी रहे because मैं एक नर्सिंग होम में नहीं, एक टर्शरी केयर hospital में काम करता था, जो कि फरीदाबाद में या नॉर्थ india के काफ़ी बड़े हॉस्पिटल्स में आता है, मेट्रो ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स में। हमारे पास जैसे मैम ने बोला, जो बाकी डॉक्टर्स ने बोला कि ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी या फिर बेड का क्राइसिस डेफिनेटली थोड़ा बहुत हुआ था। ये बोला जाता है बार बार कि ये healthcare सिस्टम जो अनऑर्गेनाइज था उसके कारण ये दिक्कतें आई। मैं इस चीज़ को नहीं मानता। Healthcare सिस्टम अनऑर्गेनाइज था, लेकिन इसकी जो प्राइमिंग है वो फर्स्ट वेव में हो गई थी। अब सेकंड वेव में 4 लाख केसेस पर डे आना, ये कोई भी best healthcare system world का होगा वो भी इसको मैनेज या नहीं कर पाएंगे। तो ये कहना कि ऑक्सीजन की कमी पहले से थी हमने नहीं देखा, या बेड की क्राइसिस पहले थी हमने नहीं देखा, ये मेरे हिसाब से सिस्टम के लिए नाइंसाफी है। एज ए डॉक्टर हमने जो किया, apart from treating the patient and apart from providing the infrastructure, जैसे हमारे पास we have a 400 bedded hospital. हमारे hospital में पहले फर्स्ट वीक ऑफ मई में सारे बेड फुल हो गए थे। हमारे पास कोविड का फ्लो बहुत ज्यादा था and patients were crying, relatives were crying. तो हमारे पास एक एम्प्टी स्पेस पड़ा था जो हमारे पार्किंग के साथ अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग था, and under the vision of Doctor Lal जो कि हमारे चेयरमैन है, हमने उस जगह को 200 बेडेड hospital में कन्वर्ट किया within a period of 7 days. ये अपने आप में अचीवमेंट है and we manage the patients over there. It was just like a big hall. Patient को उसमें होमली फीलिंग आने लगी, क्योंकि इंडिविजुअल रूम्स में बंद होकर पेशेंट अगर ऑक्सीजन पे है तो वो क्लॉस्ट्रोफोबिक फील करता है। अगर बड़े से हॉल में पेशेंट्स है और उसके साथ डॉक्टर के साथ रिलेटिव्स भी हैं, कई बार हम रिलेटिव्स को अलाउ भी कर देते थे क्योंकि कई बार पेशेंट्स पैनिक कर जाते थे।
तो वो पैनिक ना करें, इसलिए रिलेटिव्स को भी हमने उनके साथ अलाउ किया। डॉक्टर की team 24 by seven round the clock उस सिस्टम में रही and that was a dedicated big Covid care centre जिसने पेशेंट्स के लिए काफी हद तक इस कोविड में निकालने से आसानी किया।
जी, ये बहुत अच्छी बात है डॉक्टर, क्योंकि आमतौर पर हमने कोविड टाइम में देखा है कि कोविड केयर सेंटर्स में पेशेंट्स अपने रिलेटिव से मिल नहीं पाते थे, उनके साथ कांटेक्ट नहीं हो पाता, क्योंकि कोविड की वजह से ना कोई उनके बहुत करीब जा सकता था। तो टाइम टू टाइम उनके अपडेट्स लेने के लिए ऐसी भी कई खबरें आई थी, तो एक बहुत अच्छी पहल थी जिसमें पेशेंट्स के जो अपने परिजन है वो भी उनकी खैर खबर ले पाते थे, तो एक बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल, इसमें बिकॉज यही रहता है कि पेशेंट्स यूजुअली जो सिक होते हैं उनको स्टेरॉइड्स वगैरह देना पड़ता है, उनको ऑक्सीजन की कमी होती है।
जी जी
तो ऐसे पेशेंट्स में थोड़ा सा मेंटल इम्बैलेंस होना, थोड़ा पैनिक होना, थोड़ा स्ट्रेस होना बहुत हुआ।
जी।
साथ में रिलेटिव्स अगर नहीं मिल पाते, पेशेंट का अपडेट उनको नहीं मिल पाता, तो रिलेटिव्स में भी पैनिक कंडीशन ज़्यादा हो जाती है। तो अंडर ड्यू प्रिकॉशन, प्रिकॉशन लेने के बाद अगर पेशेंट के रिलेटिव्स पेशेंट से कभी मिल लेते हैं दिन में एक बार, तो दोनों की एंग्जाइटी बहुत कम रहती है और पेशेंट की रिकवरी ज़्यादा बेटर होती है।
जी। करें।